Hello everyone, this is Shweta Pandey. Welcome to Step Up Academy. So students, आज का हमारा सेशन है एक और fundamental right का। हम सभी जानते हैं Indian Constitution में हमें fundamental rights दिए गए हैं। ये fundamental rights इसलिए दिए गए हैं ताकि गवर्नमेंट की पावर्स को लिमिट किया जा सके, गवर्नमेंट्स की पावर्स पे लिमिटेशंस लगाई जा सके। गवर्नमेंट की पावर्स पे लिमिटेशंस इसलिए लगाई गई क्योंकि ऐसा ना हो जाए कि गवर्नमेंट ऑटोक्रेटिक हो जाए या कुछ ऐसे लॉ लिया है जो अनजस्ट या अनफेयर है। ठीक, इसी वजह से framers of the Indian Constitution ने क्या किया, सिटीजन्स को कुछ fundamental rights दिए और इस बेसिस पर यह कहा कि गवर्नमेंट इन fundamental rights को कभी भी ट्रेसपास नहीं कर सकती है, मतलब इनका वायलेशन नहीं कर सकती है। तो काफ़ी सारे राइट्स हैं जो हम इससे पहले सेशंस में पढ़ चुके हैं, जैसे कि हमने राइट टू इक्वालिटी देखा, राइट टू फ्रीडम देखा और इसी के साथ साथ राइट अगेंस्ट एक्सप्लॉयटेशन भी देखा। आज का हमारा सेशन है आर्टिकल नंबर 25 से लेकर आर्टिकल नंबर 28 तक। तो आइए देखते हैं टॉपिक क्या है, कौन सा fundamental right है और सेशन को स्टार्ट करते हैं। Chapter number 2, rights in the Indian Constitution, class 11 political science. Topic है right to freedom of religion. आज के सेशन में हम देखेंगे कि धर्म की आज़ादी का अधिकार कैसे दिया गया है, फेथ और वर्शिप कैसे दी गई है और क्या कहता है संविधान कि सभी धर्मों में समानता होनी चाहिए या सभी धर्मों के लिए समानता होनी चाहिए। तो इक्वालिटी ऑफ रिलीजन देखेंगे, ये भी समझेंगे कि क्या धर्म को आप किसी भी लेवल पर जाकर उसे धर्म बता के किसी भी चीज़ को उसे फॉलो कर सकते हैं या कुछ लिमिटेशंस हैं। जैसे हम हिस्ट्री में देखते हैं कि सती प्रथा थी, तो सती प्रथा को क्या कहा जाता था कि ये हमारे धर्म के अनुसार सही है, बट आगे चल के जब गवर्नमेंट को ये चीज़ ठीक नहीं लगी, भले ही हम बात करें ब्रिटिशर्स के टाइम पर, तो क्या किया गया, सती प्रथा को बैन किया गया। तो क्या कॉन्स्टिट्यूशन ऐसी प्रथाओं के लिए कहता है कि ठीक है, या कुछ लिमिटेशंस कॉन्स्टिट्यूशन ने राइट्स पर भी लगाए हैं। स्टार्ट करेंगे हमारे सेशन को और देखेंगे कहाँ से शुरुआत करनी है। तो हमारे संविधान के अनुसार हर एक व्यक्ति के पास राइट है कि वो अपनी चॉइस से रिलीजन को फॉलो करे, क्योंकि एक लोकतंत्र जैसे देश में या लोकतांत्रिक देश में सबसे बड़ा हॉलमार्क जो है वो है क्या, एक तरीके से right to freedom of religion. इस जैसे कि इक्वालिटी और फ्रीडम और लिबर्टी को मोस्ट एसेंशियल राइट माना जाता है डेमोक्रेसी का, उसी तरीके से right to freedom of religion को हॉलमार्क ऑफ डेमोक्रेसी माना गया है। अब जैसा कि हम जानते हैं किसी भी संविधान में देश के हर एक, कोई भी देश के संविधान में वही चीज़ें लेकर आते हैं जिसमें कल्याण करना हो या जिस चीज़ों को अच्छा करना है। जैसे कि अगर हम बात करें साउथ अफ्रीका की, तो साउथ अफ्रीका में क्या था, यहाँ पे था रेशियल डिस्क्रिमिनेशन। इस बेसिस पर साउथ अफ्रीका ने अपने कॉन्स्टिट्यूशन में रेशियल डिस्क्रिमिनेशन को ख़त्म करने की बात कही। इसी तरीके से भारत में जहाँ सबसे ज़्यादा डाइवर्सिटी है, काफ़ी सारे ऐसे डिस्क्रिमिनेशंस थे जिन्हें फ्रेमर्स ने ख़त्म करने की कोशिश की, उन्हें fundamental rights बनाते हुए। और एक राइट था right to freedom of religion. और ये क्यों लेकर आए, तो उसका कारण ये था कि पहले बहुत से रूलर्स और एम्परर्स रहे different parts of the world में, जिन्होंने क्या नहीं दिया, धर्म की आज़ादी का अधिकार नहीं दिया। Did not allow residents of their countries to enjoy the right to freedom of religion. अगर हम इंडिया में ही देखें तो क्या कहा जाता था रूलर्स के द्वारा, कुछ रूलर्स के द्वारा, जैसे मुगल डायनेस्टीज आई, दिल्ली सल्तनत की बात करें तो इन्होंने क्या कहा कि अगर आप हमारा धर्म फॉलो नहीं करेंगे तो आप पे टैक्सेस लगाए जाएंगे, या आपको देश से ही बाहर निकाल दिया जाएगा, या आपको पनिशमेंट दी जाएगी। तो इस तरीके की चीज़ें प्रिवेलिंग थी और इन्हें ही ख़त्म करने के लिए हमने फ्रीडम ऑफ रिलीजन को fundamental right बना दिया। कोई भी पर्सन किसी भी धर्म को फॉलो कर रहा है तो यहाँ पे दिक्कतें ये आ रही थी कि persons following a religion different from that of the ruler were either persecuted और forced to convert to the official religion of the rulers. मतलब कि पीपल क्या करेगा, लोग क्या करेंगे, किसी रिलीजन को मान लो फॉलो कर रहे हैं, ठीक, और इनका जो रूलर है वो किसी और रिलीजन को फॉलो कर रहा है। सपोज रूलर है ए रिलीजन से और पीपल फॉलो कर रहे हैं बी रिलीजन, तो अब क्या हुआ, कॉन्फ्लिक्ट्स अराइज होंगे, क्योंकि रूलर कभी नहीं चाहेगा कि हमारे धर्म के अलावा कोई और धर्म को फॉलो किया जाए। तो उस टाइम पे ये क्या कर देते थे, या तो उन्हें कन्वर्ट करा देते थे ऑफिशियल रिलीजन में, या फिर उनको फोर्स कर देते थे एकदम इस तरीके से कि उन्हें कन्वर्जन करना ही पड़ता था। और डेमोक्रेसी ने इसी वजह से हमेशा ये फ्रीडम दिया कि religion of one's choice as one of its basic principles. कुछ बेसिक सिद्धांत होते हैं जैसे समानता देना, अपॉर्चुनिटीज देना, डिग्निटी मेंटेन करना, और ये सारी चीज़ों को देखते हुए कि रूलर्स ने इतना फोर्स किया कि एक धर्म से हम दूसरे धर्म की ओर परिवर्तित हो गए, तो इसे fundamental right बना दिया गया कि अब आप किसी को भी फोर्स करके किसी भी धर्म में परिवर्तन नहीं कर सकते हैं। अगर व्यक्ति खुद से चाहे तो हो सकता है कन्वर्ट, अदरवाइज कोई भी उसे फोर्स करके कन्वर्ट नहीं कर सकता। ये है right to freedom of religion. हर एक व्यक्ति को अपना धर्म चॉइस मतलब चूज करने के लिए और फॉलो करने के लिए fundamental right मिला हुआ है। आगे जानते हैं, इंडिया में हर एक व्यक्ति फ्री है, धर्म फॉलो करे और धर्म फॉलो करके जो भी उस धर्म की practice है उसे भी फॉलो करे, ये फ्रीडम है। मतलब जो मुस्लिम धर्म का व्यक्ति है वो मुस्लिम प्रैक्टिसेस फॉलो कर सकता है, जो हिंदू धर्म का व्यक्ति है वो हिंदू प्रैक्टिसेस फॉलो करे। उस व्यक्ति का अपना चॉइस है कि उसे कौन सा धर्म में रहना है और कौन सी प्रैक्टिसेस फॉलो करनी है। फ्रीडम ऑफ कंसाइंस भी दिया गया है। तो ये जो फ्रीडम है ये है आर्टिकल नंबर 25 में, जिसमें हम देखते हैं right to profess, conscience, practice, इस तरीके से सारे राइट्स दिए गए हैं। इसका मतलब ये हुआ कि जो पर्सन है वो कोई भी रिलीजन चूज कर सकता है और वो ये भी देख सकता है कि उसे कोई रिलीजन फॉलो नहीं करना है तो भी उसे कोई फोर्स नहीं कर सकता। तो जो कंसाइंस का मतलब यहाँ पे ये बताया कि व्यक्ति चाहे तो कोई धर्म फॉलो करे और चाहे तो कोई भी धर्म फॉलो ना करे। इस तरीके से बहुत लिबरल बनाया गया हमने, बनाया गया है इस रिलीजन को, फ्रीडम को, रिलीजन के लिए मतलब एक तरीके से ये जो फ्रीडम दिया गया है इसे बहुत लिबरल बनाया गया है। तो यहाँ तक जो हमने इससे पहले देखा, यहाँ हम right to freedom of religion देख रहे थे कि बेसिक प्रिंसिपल है। आगे हमने देखा freedom of faith and worship, इसमें हम देख रहे हैं कि जो कंसाइंस का फ्रीडम दिया गया है, मतलब आप चाहें तो धर्म फॉलो कर सकते हैं, आप चाहें तो धर्म फॉलो ना करें, दोनों कंडीशन में आपका राइट है। फ्रीडम ऑफ रिलीजन में इंक्लूड किया गया है freedom to profess, follow, propagate any religion, यह आर्टिकल नंबर 25 में दिया गया है। और अब बात यह है कि अब आप धर्म फॉलो कर रहे हैं, ठीक है, उसमें जो प्रैक्टिसेस है उसे भी फॉलो कर रहे हैं, बट ऐसा भी तो हो सकता है कि ये प्रैक्टिस कहीं ना कहीं तक थ्रेट करें कि चीज़ों को, इस वजह से इस पे कुछ लिमिटेशंस लगाए गए हैं। गवर्नमेंट रिस्ट्रिक्शंस इम्पोज कर सकती है फ्रीडम ऑफ रिलीजन पे। जैसे मान लीजिए कोई पब्लिक ऑर्डर है, कोई मोरालिटी है या हेल्थ है, इससे रिलेटेड अगर कुछ लिमिटेशंस लगानी है तो लगा सकती है। जैसे मान लीजिए अभी कोरोना आया था, ठीक, लॉकडाउन लगाया था, अब पब्लिक गैदरिंग्स नहीं हो सकती हैं। पब्लिक ऑर्डर क्या बनाया कि गैदरिंग्स नहीं करनी है, बट अगर कुछ रिलीजियस पर्पस से गैदरिंग्स हो रही हैं तो गवर्नमेंट उसको क्या कर सकती है, रिस्ट्रिक्शंस कर सकती है, रिस्ट्रिक्शंस इम्पोज कर सकती है कि अभी तो आप पब्लिक ऑर्डर के थ्रू इस तरीके से एक साथ नहीं खड़े हो सकते हैं। आगे बढ़ते हैं। इसका मतलब फ्रीडम ऑफ रिलीजन एक अनलिमिटेड राइट नहीं है, धर्म जीने का अधिकार आपके लिए अनलिमिटेड राइट्स के साथ नहीं है। गवर्नमेंट रिलीजियस अफेयर्स में बिल्कुल इंटरफेयर कर सकती है सोशल लेवल्स को रूट आउट करने के लिए। अब सोशल लेवल्स क्या होंगे? समाज में जो क्रूरताएं हैं एक तरीके से जो धर्म के नाम पर चलाई जा रही हैं, उन्हें गवर्नमेंट बिल्कुल रोक सकती है। जैसे सती है, बाइगेमी है, ह्यूमन सेक्रीफाइस है।
बलि प्रथा है या फिर सती को क्या किया जाता था, महिला के पति की अगर डेथ हो गई तो महिला को भी जला दिया जाता था। तो ये सोशल एविल्स हैं, एविल्स हैं और ये फ्रीडम टू रिलीजन बिल्कुल भी नहीं कहता है। इस वजह से ये कहा गया है कि right to freedom of religion है, मतलब आप अपनी चॉइस का धर्म फॉलो कर सकते हैं, उसकी प्रैक्टिसेस फॉलो कर सकते हैं। नहीं चाहें तो कोई भी धर्म फॉलो ना करें, लेकिन अगर धर्म फॉलो कर रहे हैं तो गवर्नमेंट कुछ सोशल एविल्स को रूट आउट करने के लिए जो ठीक नहीं है उनके लिए गवर्नमेंट कुछ रिस्ट्रिक्शंस भी इम्पोज कर सकती है और इसी के साथ साथ कुछ स्टेप्स भी ले सकती है ऐसी प्रैक्टिसेस को बैन करने में। क्लियर है? आगे बढ़ते हैं। ये जो रिस्ट्रिक्शंस हैं इन्हें अपोजिशन नहीं माना जाएगा। मतलब अगर सती प्रथा बैन कर दी तो कोई आके ये नहीं कहेगा कि आपने right to freedom of religion में इंटरफेयर करके आपने अपोज किया है, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। ठीक, तो सारे ही राइट्स कुछ लिमिटेशंस के साथ हैं। जो लिमिटेशंस हैं right to freedom of religion के जो आते हैं लिमिटेशंस, वो हमेशा कन्फ्लिक्ट्स लेकर आते हैं और कन्फ्लिक्ट्स लेकर आते हैं रिलीजन्स और गवर्नमेंट के बीच में। जब सती प्रथा भी बैन की गई थी तो काफ़ी लोगों ने अपोज किया कि आपने हमारे धर्म में जो प्रैक्टिसेस दी गई हैं उन्हें बैन, उन्हें बैन कर दिया। ठीक, तो ये गलत है। जब गवर्नमेंट कुछ एक्टिविटीज़ पर बैन लगाती है जैसे रिलीजियस ग्रुप, तो पीपल उस रिलीजन के ऐसा सोचते हैं कि हमारे धर्म में इंटरफेयर कर लिया गया है, लेकिन ऐसा नहीं है। आपको कुछ राइट्स हैं कुछ लिमिटेशंस के साथ। तो अब गवर्नमेंट कभी भी आपको अपोज नहीं कर रही है, गवर्नमेंट वेलफेयर का ही काम कर रही है। Freedom of religion political controversy भी है, हम जानते हैं। वैसे तो राजनीति का कोई धर्म नहीं होता, लेकिन राजनीति में रहने के लिए धर्म को बहुत बेहतरीन तरीके से यूज़ किया जाता है, चाहे उसके कुछ एडवांटेजेस के साथ साथ डिसएडवांटेजेस भी क्यों ना हो। कॉन्स्टिट्यूशन ने कहा कोई भी व्यक्ति के पास राइट है कि वो एक रिलीजन फॉलो कर सकता है। यहाँ से अब क्या आ जाता है, this includes persuading people to convert from one religion to another. मान लीजिए कोई मुस्लिम व्यक्ति है या वाइस वर्सा आप समझ लीजिएगा, अब वो अगर हिंदू धर्म में आना चाहता है या हिंदू सिख रिलीजन में जाना चाहता है या मुस्लिम से सिख या सिख से मुस्लिम, इस तरीके से अगर कन्वर्जन करना चाहते हैं तो भी कर सकते हैं। ये आपको राइट दिया गया है, इसके लिए भी आपको कोई नहीं रोक सकता है। हाउएवर कुछ लोग इसे कहीं ना कहीं तक ठीक नहीं समझते हैं, क्योंकि ये कहते हैं कि ये इंटिमिडेशन या इंड्यूसमेंट है। कॉन्स्टिट्यूशन कभी भी फोर्सेबल कन्वर्जन्स की बात नहीं करता, मतलब एक बहकावे में लाकर किसी को आप कन्वर्ट करा दे रहे हैं, इस वजह से रिसेंटमेंट है। आप अपनी खुशी से चाहें कन्वर्ट हो जाएं, दिक्कत नहीं है, लेकिन आपने उन्हें क्या किया, उन्हें गुमराह किया, माइंड वॉश किया अलग-अलग तरीके से और फिर कन्वर्जन करा दिया। तो ये कहते हैं कि कॉन्स्टिट्यूशन ने फोर्सिबल कन्वर्जन्स नहीं दिए हैं।
ये सिर्फ राइट देते हैं कि आप अपने धर्म के बारे में इंफॉर्मेशन ज़्यादा से ज़्यादा फैलाएं और फिर अगर कोई व्यक्ति अट्रैक्ट हो रहा है आपके धर्म में आने में तो दिक्कत नहीं है, आप फोर्स नहीं कर सकते, फोर्सिबल कन्वर्जन्स नहीं करा सकते। हम एक ऐसे देश में रहते हैं जहाँ पर विभिन्न धर्म हैं, ठीक, और सबसे ज़्यादा ज़रूरी ये है कि गवर्नमेंट सभी धर्मों को समानता के साथ ट्रीट करे। निगेटिवली इसका मतलब ये है कि गवर्नमेंट किसी भी एक पर्टिकुलर धर्म को फॉलो ना करे, ठीक। तो धर्म की राजनीति ना हो कि जिस धर्म में मेजॉरिटी है उसको हम ज़्यादा फेवर करें और जिसमें जिसमें माइनॉरिटी उसे फेवर ना करें, या जो माइनॉरिटी है उसे फेवर करें, मेजॉरिटी को फेवर ना करें। अब अगर इंडिया की बात करें तो इंडिया में कोई भी ऑफिशियल रिलीजन नहीं है। हम जानते हैं हम सेक्युलरिस्ट, सेक्युलर स्टेट में रह रहे हैं, सेक्युलरिज्म है, हम किसी भी पर्टिकुलर रिलीजन से नहीं हैं। In order to be a prime minister, president, जज या कोई भी पब्लिक ऑफिशियल है, वो धर्म के आधार पर कोई भी बात नहीं कह सकते हैं कि मतलब हमारे इंडिया में ऑफिशियल रिलीजन ये है, जैसे लैंग्वेज कहें तो hindi है, ठीक, लेकिन रिलीजन कोई सा ऐसा नहीं है, ठीक। इसी के साथ साथ राइट टू इक्वालिटी में हमने देखा कि गवर्नमेंट डिस्क्रिमिनेट नहीं करेगी रोजगार देने में on the basis of religion. तो राइट टू इक्वालिटी में भी धर्म की बात कही गई है। और फिर फ्रेमर्स ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन ने और विचार विमर्श किया और इसे एक अलग राइट बनाया गया जिसमें कहते हैं इक्वालिटी ऑफ ऑल रिलीजन्स, सभी धर्म एक समान है, सभी को एक तरीके से ट्रीटमेंट किया जाए और सभी धर्म में क्या हो, फोर्सिबल कन्वर्जन्स ना हो। इंस्टीट्यूशंस जो गवर्नमेंट चला रही है या जो देश चला रहा है वहाँ पर कोई भी धर्म को का प्रचार प्रसार नहीं किया जाएगा या फिर कोई रिलीजियस एजुकेशन नहीं देंगे या किसी एक पर्टिकुलर इंस्टीट्यूशन के द्वारा जो गवर्नमेंट इंस्टीट्यूशंस हैं वो बिल्कुल भी किसी भी धर्म से संबंधित एजुकेशन नहीं दे सकते हैं। इसका ऑब्जेक्टिव है कि हम सेक्युलरिज्म के प्रिंसिपल्स पर चलें जहाँ पर हम सभी धर्मों को सम्मान देते हैं और समानता देते हैं, ठीक। तो इसी के साथ आज का हमारा सेशन कंप्लीट होता है। ये थे कुछ right to freedom of religion, आपको अब क्लियर हो चुका होगा आर्टिकल नंबर 25 से 28, ठीक। मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। और अगर आज का सेशन आपको अच्छा लगा है तो आप हमारे चैनल step up academy को please like, share and subscribe करना बिल्कुल भी ना भूलें। Thank you for watching.